नमस्कार, स्वागत है Market Preview के एक नए वीडियो में। आज देखते हैं 4th April के बारे में। थर्सडे है, वीकली एक्सपायरी है निफ्टी की। देखते हैं निफ्टी में क्या होता है। आज अगेन निफ्टी ने सिर्फ कंसोलिडेट किया, चार हज़ार, अ, बाईस हज़ार पाँच सौ को बीट करना आसान नहीं है, तो वहीं क्या निफ्टी बैंक ने भी कंसोलिडेट किया। हालांकि थोड़ा सा gap down हुए थे, उसका फ़ायदा जरूर मिला। अगर हम निफ्टी का चार्ट हमने खोल लिया, अगेन हम देख रहे हैं कि दो- जो बाईस हज़ार पाँच सौ में स्ट्रगल किया, कन्वर्ट कर लेते इसको पाँच या दस मिनट के चार्ट पे, तो आपको क्लियर हो गया कि अगेन gap down open हुआ, उसका कुछ लोगों ने फ़ायदा उठाया, लेकिन बाईस हज़ार पाँच सौ को बीट नहीं कर पा रहा। लगातार बाईस हज़ार पाँच सौ रेजिस्टेंस बना हुआ है। वापस टू आवर्स पे कन्वर्ट कर लेते हैं तो हमको दिख रहा है डेली बेसिस पर हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं कि अगर कोई डिफरेंट पिक्चर मिली नहीं, हल्की सी डोजी पहले भी थी अभी भी है, तो क्लियरली बाई बाईस हज़ार पाँच सौ एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन है, उसे बिल्ड करना, बीट करना आसान नहीं होगा। ऑप्शन चेन देख लेते हैं, बाईस हज़ार पाँच सौ पे अच्छा खासा भयानक रेजिस्टेंस बैठा हुआ है और उसके ऊपर लगातार पोजीशंस बिल्ड हो रखी हैं, तो कॉल सेलर्स बैठे हुए हैं, कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, तो बाईस हज़ार पाँच सौ स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। नीचे जो सपोर्ट है वो, अ, बाईस हज़ार चार सौ पे हल्का है, उसके बाद बाईस हज़ार तीन सौ पे भी हल्का है, फिर बड़ा आपको सपोर्ट मिलेगा अगेन बाईस हज़ार पे। तो ऊपर जाने के चांसेस कम है until unless H D F C bank या रिलायंस जैसा कोई बड़ा स्टॉक बीट कर दिया, कोई इससे बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ आ जाए। एमपीसी की हमारी मीटिंग शुरू हो चुकी है, तीन दिन चलेगी, फ्राइडे को आएगा डिसीजन क्या लेते हैं वो। बट अगेन कुछ ऐसा बड़ा जब तक पॉइंट नहीं आएगा, कोई बड़ा इंडेक्स, आईटी इंडेक्स एक से चल पड़े, रिलायंस चल पड़े, H D F C bank चल पड़े, अनटिल ऐसा कुछ हो, बाईस हज़ार पाँच सौ को बीट करना, उसके ऊपर क्लोज करना मुश्किल है। निफ्टी बैंक की पोजीशन फिर भी थोड़ी सॉलिड है। अगर देखोगे कि आगे इसने फिर से gap down open किया था, लेकिन ऊपर जाकर स्ट्रगल किया है, इसके भी अपने स्ट्रगल चल ही रहे हैं। क्विकली stocks देख लेते हैं, ऑप्शन चेन हमने देख ही लिया, तो आ, कुछ फॉलोअप देख लेते हैं। BSE, BSE हम पहले से लॉन्ग टाइम से देख रहे हैं। आ, चैनल को इसने बीट क-, आ, एक सपोर्ट, दो सपोर्ट, तीन सपोर्ट बीट कर दिया था। यही टारगेट ऊपर पेस्ट करोगे तो बत्तीस सौ का आएगा। आइडियली सब बेस्ट होता कि वापस आके यहाँ सपोर्ट लेके जाता, लेकिन ऐसा कुछ सिग्नल नहीं मिल रहा है। जब BSE मूव करता है तो वो एक धड़ल्ले से लाइन मूव करता है, तो बत्तीस सौ इसका टेक्निकल बेस पे टारगेट है। लेकिन अगेन याद रहे, मेरी तरफ से कोई भी पुश चल नहीं है बाई का, आपको अपना टारगेट एनालिसिस करना है, फिर देखना है। BSE में पास था, अब नहीं है, कुछ भी नहीं है। CAMS में एक न्यूज़ थी, ज़बरदस्त मूवमेंट आया था आ, कल, आज मूवमेंट नहीं है, हल्का सा consolidation आया है। आ, सिर्फ जिन्होंने बी टी एस टी की थी उन्होंने बुकिंग की, वॉल्यूम नहीं है और सेलिंग का कैंडल भी नहीं है, इंटरेस्ट बना हुआ है। कल फिर से इस मूवमेंट बिल्कुल आ सकता है, हमको देखने वाली बात है। Bajaj Finance हम पहले भी देख चुके हैं, एक बार जब सात हज़ार ये तोड़ देता है तो उसके बाद सीधा सात हज़ार पाँच सौ पे ही जाता है, तो सात हज़ार तीन सौ पहुँचे, दो सौ पॉइंट का मूवमेंट Bajaj Finance स्टॉक के लिए कोई बड़ी मूवमेंट नहीं है। हम बेसिकली इसको वीकली बेस पे देख रहे थे, जहाँ इसने एक बनाया था एक हेड एंड शोल्डर, नीचे गया, ऑलमोस्ट उसने मीट किया उसको, वापस आके रिकवर कर चुका है और पिछले लो को इसने ऊपर बीट चुका है, तो अब इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके हायर हाई बनने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो इसमें भी बने रहेंगे।
आर्किंग केमिकल्स इसमें एनालिसिस करने का एक और बार कर चुके हैं, अब तो हमको रट चुके हैं इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल भी। यहाँ से सपोर्ट लिया, वापस रेजिस्टेंस बिल्ड किया, नीचे आ रहा है। हो सकता है यहाँ कहीं फिर से एक सपोर्ट लेके फिर एक हायर हाई बनाए, जिस तरह से ऊपर गया था, यहाँ पे देखिए बिल्ड करके वापस ऊपर गया। तो हल्का से नीचे आके फिर से आ सकता है। अगर आपने पोजीशन मिस की है तो देखना है। अगर आप स्मॉल टाइम फ्रेम के लिए ले रहे हो, लॉन्ग टाइम पे अगर आप हो तो आपको बिल्ड करना है। Aarti Drugs, आरती इंडस्ट्रीज दोनों देख रहे थे, रेजिस्टेंस ने सक्सेसफुली इसको बीट कर दिया है। M A C D R S I भी पॉजिटिव है, हमने उसी के बेसिस पे लिया था इसको। अगर आप लगा लो तो एम ए सी डी देखोगे आप तो पहले दो एक हल्का सा हिस्टोग्राम बना था ग्रीन, फिर बड़ा और आज भी और भी बना है, तो रिकवरी आ रही है इसमें। Same M S C R S I में भी देख रहे हो, आर एस आई भी ऊपर फिफ्टी टू पे आ चुका है, साठ पे आ जाए तो बहुत बहुत जल्दी मूवमेंट करके आ जाएगा। रेजिस्टेंस इसमें दिक्कत क्या है कि इसमें दो रेजिस्टेंस है, एक तो फिफ्टी डे में है ही, उसके ऊपर हंड्रेड टू हंड्रेड दोनों एक ही जगह कॉन्फ्लुएंस हो रखे हैं। उसके अलावा पाँच सौ चार पाँच सौ पर भी रेजिस्टेंस है, तो आपको देख के पोजीशन बिल्ड करनी है इसमें। फाइनेंशियल्स अभी Aarti Drugs के चेंज हुए नहीं है, अभी भी दिक्कत वाले हैं। पारस, पारस को हमने पार्शियली इसका प्रॉफिट बुक कर लिया था। क्यों, कब किया था? जब इसने टू हंड्रेड डेमा को तोड़ दिया था, उसके बाद नीचे गया, सपोर्ट लिया, काइंड ऑफ डबल बॉटम बनाया, रिकवरी कर दी है इसने, तीनों मूविंग एवरेज के ऊपर आ गया है। बहुत कन्विंसिंगली नहीं आया, हंड्रेड की जस्ट आया है। दिक्कत क्या कि यहाँ रेजिस्टेंस भी है, अनटिल अनलेस ये सात सौ दस के ऊपर एकदम कन्विंसिंगली इसके ऊपर हाँ क्लोज होता है, फिर अगला सपोर्ट लेके ऊपर आता है। इसमें इन्वेस्ट अभी नहीं करेंगे, पार्शियली बुक किया था तो पार्शियली बुक बने रहेंगे। क्लोज जरूर आया है लेकिन इसके ऊपर बीट नहीं किया है, इसके ऊपर क्लोज करना बहुत जरूरी हो सकता है कि वहाँ से वापस निकल आए। तो प्रीवियस लो इसने अभी बीट नहीं किया है तो उसका हम वेट करेंगे, मैं एटलीस्ट वेट करूंगा। H C L tech, H C L tech में मैंने आज एक पोजीशन ले ली है। पहले मैंने इसमें प्रॉफिट बुक की थी, अब इसमें मैंने फिर पोजीशन ली है। क्यों बुक की है? देखिए कायदे से सपोर्ट देखोगे तो आप थोड़ा सा इसका नीचे सपोर्ट है, यहाँ सपोर्ट है नहीं, इसके नीचे सपोर्ट है, तो हो सकता है कि इसके नीचे भी आ जाए, पंद्रह सौ लेवल पर आ जाए, बट अनलेस उतने टिपिकल मोमेंट पे आप बाय कर पाओ, नहीं कर पाओ, नीचे आ पाए, आप, आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो, वो भी एक अलग केस है। तो हाँ, इस लेवल पे भी आप देखोगे तो हंड्रेड डेमा का सपोर्ट है, यहाँ से भी सपोर्ट लेके ऊपर गया था, फिर सपोर्ट लिया है। हालांकि थोड़ा सा नेगेटिव ट्रेंड जरूर है, लेकिन I T stocks में चाहे इन्फोसिस, T C S, H C L, इसमें एक साथ पोजीशन बिल्ड नहीं करनी होती, धीरे धीरे करके पोजीशन बिल्ड करनी होती है। हम वैसे भी रिटेलर्स हैं, तो एच सी एल टेक को मैं स्विंग के लिए नहीं ले रहा हूँ, मैं इसको अपने पोर्टफोलियो में डालूंगा। ये मेरा लॉन्ग टर्म का बिल्ड रहेगा, मैं इसको आगे चल के बड़ी पोजीशन लूँगा, क्योंकि हेल्दी डिविडेंड देते हैं ये, हर क्वार्टर में डिविडेंड देते हैं। पहले नहीं देते थे, अब इनका डिविडेंड और भी कंसिस्टेंट हो गया है। तो इसको अपने डिविडेंड पोर्टफोलियो में आप बिल्ड करो, अगर आपको करना है तो, आपको अच्छा लगता है तो, आपके लेवल पे आता है तो। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं इसको डिविडेंड पोर्टफोलियो के लिए बिल्ड कर रहा हूँ। तो बहुत ही छोटी सी पोजीशन ली है, मैं धीरे धीरे करके हर दो महीने महीने में पाँच दस दस बीस ऐसा करके मैं इसको परचेस करूँगा और लॉन्ग टर्म के लिए देखूंगा मैं इसको कि कैसा हो रहा है। वैसे भी हम वीकली बेस पे देख रहे हैं, वीकली बेस पे हमने इसको पहले ही ड्रॉ कर चुके हैं कि इस तरह का राउंडिंग बॉटम था, इसको बीट करके ये ऊपर जाएगा। तो उसी एनालिसिस में है, उसी एनालिसिस को हम फॉलो कर रहे हैं। टारगेट अभी भी ऊपर है लेकिन थोड़ा सा नीचे आया है, सपोर्ट लेवल पर आया है, तो थोड़ा सा बाय करना बनता भी है। इसके बाद DMART, DMART को हम देख रहे हैं काफ़ी सॉलिड से ऊपर गया, सी एल एस ए और पता नहीं किस किस की रेटिंग आ रही है, वो अल्ट्रा बुलिश और सुपर बुलिश, मेगा बुलिश इस तरह का रेटिंग आ रहा है। तो उनकी रेटिंग के बेसिस पर नहीं लेना है, आपको अपने लिस्ट पे लेना है। DMART का एक्चुअली अपडेट भी आया है, उन्होंने एक्सचेंज को अप, अपना क्वार्टरली अपडेट दिया है, जहां इन्होंने बताया है कि इनका जो मार्च का रेवेन्यू है इस क्वार्टर का वो है बारह हज़ार तीन सौ तिरानवे, तीन सौ चौरानवे मान लीजिए। लेकिन याद रखिए स्टैंड अलोन है, ये कंसोलिडेट नहीं है, स्टैंड अलोन है। और इन्होंने इसको कंपेरिजन किया है लास्ट क्वार्टर से, ट्वेंटी टू क्वार्टर से, तो आपको कंसिस्टेंटली बढ़ा हुआ दिख रहा है। लेकिन आप सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ स्टैंड अलोन रेवेन्यू के बेसिस पर आप पोजीशन मत ले लेना। हो सकता है कि रेवेन्यू ज़्यादा हो, सकता है कि इनका खर्चे भी ज़्यादा हो, हो सकता है कि प्रॉफिट पे डेंट भी पड़े। तो आपको बहुत ध्यान सिर्फ, सिर्फ इसके क्वार्टरली अपडेट और सिर्फ रेवेन्यू के ऑपरेशंस के बेसिस पे आप ट्रेड मत ले लेना। स्टॉक हमने पहले भी देखा कि इनके स्टोर बढ़ते बढ़ते तीन सौ पैंसठ हो चुके हैं। तो सिर्फ इसके बेस पे एनालिसिस नहीं करेंगे, आपको देखना है अपना हमारे जो चार्ट थे, हमारे जो लेवल थे, हम उसको भी ध्यान देंगे। तो हमने एक लेवल ड्रॉ कर रखा था अपना लेवल पिछला, वहीं पे अभी स्ट्रगल कर रहा है। जब तक ये चार हज़ार पाँच सौ नब्बे समझ लीजिए कि फोर्टी सिक्स हंड्रेड के ऊपर नहीं आता, हम इसमें फर्दर चंक नहीं डालेंगे, जो पहले से बने हुए हैं उसी बने रहेंगे। ये तो डिविडेंड भी नहीं देता, हमको इस बात पर ध्यान देना है। VBL, VBL को हमने किस बेसिस पे लिया था? देखिए दो बेसिस पे लिया था। एक तो फोमो हो रहा था उस बेसिस पे लिया था, ऊपर से देखा था हमने क्या कि यहाँ पे एक सपोर्ट है, उसके बाद, उसके बाद एक मूवमेंट, फिर उसके बाद देखिए फिर एक सपोर्ट बना रहा था और हमने यही इसी सपोर्ट लाइन पे बाय किया था और उसके बाद फिर एक मूवमेंट। तो अच्छा है, आज पाँच परसेंट ऊपर गया है, लेकिन हमारे जो एनालिसिस थी क्लियरली थी कि फर्स्ट चंक डाला यहाँ पे, अगर नीचे यहाँ पर आ गया तो सेकंड, इस लेवल पर आ गया तो थर्ड, इस लेवल पे आ गया तो फोर्थ, इस तरह से हम लेंगे। और सेम यही ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा मान लीजिए सोलह सौ पे रेस्ट करते हैं तो सेकंड, और ऊपर सत्रह सौ के लेवल पे जाएगा थोड़ा सा और ऊपर तो थर्ड। तो धीरे धीरे करके चंक बिल्ड करेंगे। VBL मैं कभी बाय नहीं कर पाया, तो मेरा इसमें इंटरेस्ट भी था कि मैं इसमें बाय करूँ, तो एक मौका मिला, इसमें इन्वेस्टमेंट किया, अच्छा जा रहा है, अच्छी बात है। इसके बाद हम ANGEL ONE देख लेते हैं। देखिए Bull Market में Bull Market स्पेशल स्टॉक जो होते हैं, BSE, CDSL, Angel One, CAMS, इस तरह के स्टॉक बहुत ऊपर मूव करते हैं। तो ऊपर से हम, हम इसको पहले भी एनालिसिस कर चुके हैं कि ऊपर से डिस्काउंट देखिए आप कितना था यहाँ पे, सैंतीस परसेंट का था, हमने कहीं, हमने इस पोजीशन पे शायद तीस परसेंट के आसपास से बिल्ड किया था। यहाँ पर आपको एक, एक, एक सपोर्ट भी दिख रहा था हमको, वहाँ से नीचे भी गया, डबल छोटा सा डबल टॉप बनाया, वापस ऊपर आ गया। और आज देखिए बहुत अच्छा मोमेंट है, मॉर्निंग स्टार टाइप का बना हुआ है, लेकिन डिप पे बनता है, लोअर लो पे बनता है, तो अच्छी बात है। हो सकता है कि यही लोअर लो यहाँ से मूव करे, बट आज भी अच्छा मोमेंट था, फाइव पॉइंट थ्री फोर परसेंट ऊपर गया है। आईपीएल में ज़बरदस्त इनकी ऐड चल रही हैं इनकी सुपर ऐप की, जितने इसके रेवेन्यू, शायद हो सकता है कि इसका क्वार्टरली अपडेट भी आया हो जहाँ इनके क्लाइंट्स बड़े हों। तो सिर्फ अपडेट्स पे दम पे नहीं लेना, आपको लॉन्ग टर्म पे लेना है तो लेना। हाँ, लेकिन Bull Market में है ही, और अभी तो शायद कहीं मैं देख रहा था कि इनके हाँ, जो ओनर है उन्होंने लैम्बोर्गिनी भी ली है, तो जितना आप ब्रोकरेज दोगे उतना इनको फ़ायदा होगा। तो ऐसा नहीं कि उनको उन्होंने लैम्बोर्गिनी ली तो ख़राब बात है, जो अगर प्रॉफिट बना रहे हैं तो बिल्कुल लेना पड़ता है। तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस भी है, हमको इस बात का ध्यान रखना है और इस तरह देखेंगे। सेम हम देखेंगे 5paisa में, 5paisa में हमने पिछली बार देखा था, इस चैनल को ब्रेकआउट किया था, रिटेस्ट किया, फिर मूवमेंट देखा था। उस समय सोलह सौ सत्रह, सोलह सौ, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार करोड़ की एस I Ps होती थी, आज अभी उन्नीस हज़ार की पहुंच गई हैं। देखिए आपको चांस मिलना चाहिए, यहाँ से आप देखो कितना नीचे आ गया था, आप देखो सैंतीस परसेंट नीचे आ गया था। आपने चांस लिया तो अच्छी बात है, नहीं लिया तो भी अच्छी बात है, लर्न करने के लिए दिक्कत नहीं होती। देखिए नीचे गया, यहाँ आ, एक, एक और बॉटम बनाया तो डबल बॉटम टाइप का हो गया। वहाँ से मूवमेंट देखिए कितना है, वॉल्यूम भी आज अच्छा खासा था, लगातार ग्रीन कैंडल बन भी रही है, तो अच्छा मूवमेंट था। आप देखिए नौ परसेंट ऊपर गया है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, तो ऐसा नहीं कि अब अंधी में हो सकता है कि यहाँ टकरा के हल्का सा नीचे आ जाए फिर मूवमेंट करे। थोड़ा सा ऊपर से डिस्काउंट मिले तो बिल्कुल लेना बनता है। Bull Market में जब मार्केट ऊपर जाता है तो bull, bull market specially stock जरूर ऊपर जाते हैं। उसके बाद देख लेते हैं Mazagon Dock. आज तो एक्चुअली शिपिंग बिल्डर्स जितने भी थे, चाहे कोचिन शिपयार्ड हो, गार्डन रीच हो, मजगांव हो, उनमें अलग ही लेवल का इंटरेस्ट बना हुआ था। पता नहीं शायद कोई ऐसी न्यूज़ है जो अभी मार्केट में आई नहीं है, कुछ लोग को पहले से पता है जो इसमें बाइंग कर रहे हैं, क्योंकि वॉल्यूम भी थी इसमें और इसमें वॉल्यूम के साथ एक अच्छा अच्छा खासा होता, बारह परसेंट होता, शायद कोचिन भी तेरह परसेंट ऐसे परसेंट ऐसा मूव किया है, तो अच्छी बात है। यहाँ पे सपोर्ट भी था, देखिए हमने पहले भी ड्रॉ कर रखा है, सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, और यहाँ पर तो इसने काफ़ी टाइम सपोर्ट लिया। इसके अलावा अगर आप मूविंग एवरेज लगाते हो ना, तो मूविंग एवरेज पे आप लगाओगे, देखो यहाँ टू हंड्रेड डेमा का सपोर्ट था, थोड़ा सा एक बार इसको हटाते हैं, फिर से एक बार मूविंग एवरेज लगाते हैं ताकि हमको क्लियरली देखने को मिले। तो टू हंड्रेड डेमा का सपोर्ट था यहाँ पे, यहाँ पे कंसोलिडेट किया, यहाँ अगर आपने बाई किया तो अच्छी बात है। क्लियरली इस ये जो इसका चैनल है, इस चैनल को बीट करने के लिए तैयार है। चौबीस सौ के ऊपर जाएगा तो फिर एक नया हाइट बनेगा। अगर उसको ब्रेकआउट देता है तो यही टारगेट आप फिर से ऊपर पेस्ट कर दोगे, फिर जाएगा। अगर करंट गवर्नमेंट रही तो डेफिनेटली डिफेंस स्टॉक ऊपर जाएंगे, चाहे हमने पारस देखा चाहे मझगांव देखा। अगर ये स्टॉक, ये कंपनी, ये कंपनी बोल रहा हूँ, अगर ये गवर्नमेंट सेम गवर्नमेंट रिपीट नहीं होती सेम पार्टी की बीजेपी की, तो तुरंत इससे निकल के भगेंगे, तब तक एक भी शिप का ऑर्डर नहीं आएगा, सिक्योरिटी गई तेल लेने। तो ये था आज का stock picking, stock video, market preview analysis. Expiry है तो volatility हाई रहेगी, देख समझ के करेंगे। वीडियो को हो सके तो लाइक शेयर करिए, सब्सक्राइब करने के बारे में सोचिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।